हेलो दोस्तों, नॉर्मल डेज़ में तो आप बहुत मसाला डाल करके special chai बना करके आप पी सकते हैं, लेकिन जब हमारा व्रत रहता है तो थोड़ा हमें स्पेशल ध्यान देना पड़ता है कि कहीं जो हम मसाला डाल करके तो हम चाय बिल्कुल पीना पसंद नहीं करते हैं। तो यहाँ पर मैं व्रत में कैसे आप special chai बना करके पी सकते हैं उस चाय को मैं बताने वाली हूँ। अगर आपको हमारा video थोड़ा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप हमारे channel को like, subscribe, शेयर करना ना भूलें। तो देखिए, दो दिया हमने लिया था, उसको हमने अच्छे से एक बार पानी से धुल दिया था, फिर 10 मिनट के लिए दिया को हमने भिगा करके रख दिया है। हमें बनाना है एक कप चाय। मेरा व्रत था तो केवल मैंने अपने लिए चाय बनाया, तो हमने एक मग भर करके दूध ले लिया था और इधर हमने फ्लेम पर गैस ऑन कर दिया है, उस पर चढ़ा दिया पैन और पैन में एक कप दूध हमने डाल दिया जिसका हमें चाय बनाना है। जब आप थोड़ा पानी ना डालें चाय में तो वो special chai जो बन करके तैयार होती है बहुत ही अच्छा लगता है पीने में। और आप मेरे तरीके से चाय बनाएंगे तो फिर पूछना ही क्या। बस यहाँ देखिए दूध बॉयल होने लगा है और जैसे दूध बॉयल होता है उसके बाद हमें यहाँ पर चाय पत्ती डालना होता है। चाय पत्ती बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि जब ये मीडियम फ्लेम पर बॉयल होगा तो चाय बहुत ही गाढ़ा और चाय पत्ती का फ्लेवर वैसे ही बहुत ज़्यादा आ जाता है। तो चाय पत्ती आप बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको डाल देना है चीनी। यहाँ पर हमने एक टेबल स्पून से थोड़ा कम ही चाय पत्ती डाला हुआ है। बस हमारा जैसे चीनी, चाय पत्ती और दूध बॉयल होने लगता है हम गैस के चूल्हे को एकदम मीडियम फ्लेम पर कर देते हैं। और फिर उधर जो हमने दिया रखा था भिगा करके उसमें से दिया निकाल करके हम डाल देते हैं इसको चाय में, अपने बॉयल होते हुए चाय में। दिया डालते समय आप थोड़ा केयरफुल होकर के डालिएगा दिया, जिससे कि आपके हाथ पर छींटे ना पड़े। देखिए, चाय अच्छा बनाना वाकई में बहुत बड़ा कलाकारी होता है और चाय अच्छा बनाने के टाइम सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि इसको हमें बॉयल कितना करना है। चाय को हम अगर अच्छे से पकाएंगे नहीं तो चाय अच्छे से बन करके कभी भी तैयार नहीं होगा। आप चाहे जो भी मसाला चाहे जिस भी तरीके से बना दे। थोड़ा हम इधर मखाना काजू भी फ्राई कर रहे थे क्योंकि सावन का मौसम चल रहा है और उसमें मेरा आज व्रत था मंडे का। तो और इधर देखिए, जैसे हमने दिया डाला वैसे हम मुश्किल से कुछ सेकंड के लिए हम अपने गैस का फ्लेम थोड़ा हाई कर देते हैं और जैसे ये दिए के ऊपर तक चाय आ जाता है वैसे ही फिर हम अपने चूल्हे का फ्लेम एकदम स्लो कर देंगे। और स्लो करने के बाद कम से कम पाँच से सात मिनट तक हम इसे अच्छे से पकाएंगे। और थोड़ा हम स्पून से दिए को ऊपर नीचे भी कर देते हैं जिससे इसका जो smoky flavour है चाय में वो पूरे तरीके से परफेक्ट आए। ये चाय जो ये बन रहा था इसकी खुशबू इतनी ज़्यादा अच्छी आ रही थी बहुत ही अच्छा आ रहा था। और इस तरीके से जब आप चाय बनाएंगे तो आपको किसी भी तरीके का, किसी भी मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। केवल चाय पत्ती, चीनी, दूध, पानी। आप जैसा आप चाय पीना पसंद करते हैं, अगर आपको चाय पसंद है थोड़ा पानी वाला तो आप पानी भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन हमें थोड़ा कम पानी वाला चाय पसंद है तो इसलिए हमने दूध डाल करके ही अपना चाय बनाया था। और बहुत ही अच्छा smoky flavour चाय में जो खुशबू आ रही थी कि मैं आपको बता नहीं सकती। और चाय पीने में भी एक गजब स्वाद था चाय में, बहुत ही अच्छा मेरा चाय बन करके तैयार हो गया था। सावन के त्यौहार में आप अपने घर वालों को, अपने घर के लोगों को इस तरीके से चाय बना करके पिलाइए। बहुत ही अच्छा चाय बन करके तैयार हुआ था। video pasand आए तो like, subscribe, share ज़रूर से ज़रूर करें। Thank you.